आज के इस वीडियो में हम लोग एरो फंक्शंस को रिविजिट करेंगे। हम लोग देखेंगे एरो फंक्शंस क्या होते हैं और दोबारा से हम लोग कुछ बातें एरो फंक्शन के बारे में जानेंगे जो कि हमारे लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में and let's get started. So guys, अब हम लोग बात करने वाले हैं एरो फंक्शंस के बारे में। अब यार एरो फंक्शन के बारे में तो हमने ऑलरेडी बात कर ली थी, तो अब हम क्या करने वाले हैं यहाँ पर हम लोग रिविजिट करेंगे एरो फंक्शंस को और मैं आप लोगों को कुछ चीज़ें बताऊंगा। मान लो मेरे पास एक से हेलो नाम का एक एरो फंक्शन है, ठीक है। से हेलो नाम का क्या है, एक एरो फंक्शन है, ठीक है। और इसमें मैं सिंपली क्या करता हूँ, कंसोल डॉट लॉग करता हूँ हेलो, ठीक है। तो इसको लिखने के दो तरीके हैं। मैं यहाँ पर मान लो इसको यहाँ पर से हेलो जो है कॉल भी करता हूँ। अब एक बात तो यहाँ पर आपको भी पता है कि मैं इसको रिलोड करूँ तो यहाँ पर हेलो लिख कर आने वाला है, ठीक है। और इस बात को बताने का मुझे कोई नाम नहीं चाहिए, ठीक है। और आपको मिलेगा भी नहीं कोई नाम अगर आप किसी को बताओगे तो। हाँ पता है यार कंसोल डॉट लॉग हेलो करोगे हेलो ही आएगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि आप कुछ इस तरह से भी कर सकते हैं? किस तरह से कर सकते हैं? आप सिंपली इसको बिना ब्रैकेट के लिख सकते हैं क्योंकि ये सिंपली एक लाइन है, ठीक है। हाँ, आप इसको इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। तो आप इसको ऐसे लिखेंगे तो भी आपका चलेगा ये फंक्शन, ठीक है। तो हम ब्रैकेट स्किप कर सकते हैं अगर सिंगल लाइनर है तो। मल्टी लाइन्स भी लिख सकते हैं, आप कुछ इस तरह से कर सकते हैं। मैंने हेलो के साथ साथ सेमी कॉलन लगा के हाई भी लिख दिया, ठीक है, तो ये भी चलेगा, बट not recommended यार, not recommended at all. क्योंकि क्या होता है ना कि इस तरह से अगर आप लिखोगे तो रीडेबिलिटी कम हो जाती है, लगा ही लेना यार, ठीक है, कर्ली ब्रेस। अब मान लो कि कुछ ऐसा होता, मैं ये हटाता हूँ यहाँ से। अब मान लो आप कह रहे हो यहाँ पर कि मैं एक वेरिएबल भी देना चाहता हूँ, मान लो मैं नेम देना चाहता हूँ, यहाँ पर एक आर्ग्यूमेंट पास करना चाहता हूँ इस फंक्शन को, और वो जो आर्ग्यूमेंट होने वाला है वो होने वाला है नेम, जो कि हैरी होगा, जो कि हैरी पास किया जा रहा है से हेलो नाम के फंक्शन को। तो अगर मैं इसको रिलोड करूँ अभी तो आप देखो हेलो हैरी यहाँ पर आ गया, और इसका भी नाम आपको नहीं मिलेगा अगर आप गेस करोगे तो, ठीक है, नो प्राइजेस फॉर गेसिंग। अब यहाँ पर जिसका इनाम शायद आपको मिल सकता है वो बात यह है कि आप यहाँ से अगर ये ब्रैकेट्स हटा दो ना, पैरेंथेसिस, तब भी आपका काम बन जाएगा, ठीक है। तो अगर अभी मैं इसको रिलोड करूँ यहाँ पर तो हेलो हैरी मैं यहाँ पर जो है आउटपुट देख पाऊँगा, क्योंकि एग्जैक्टली द सेम थिंग है। और एक चीज़ अगर मान लो हैरी और उसी के साथ साथ गुड आफ्टरनून, अब क्या बोलना है मान लो वो चीज़ भी आप यहाँ पर वेरिएबल के थ्रू लेकर आना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो। तो आप सिंपली यहाँ पर क्या कर सकते हो, greeting plus space plus name, ठीक है, नेम कॉमा ग्रीटिंग, ठीक है। तो नेम ग्रीटिंग, ये दो अगर मेरे पास यहाँ पर वेरिएबल्स हैं जो फंक्शन को मिल रहे हैं तो मुझे ब्रैकेट लगाना है यहाँ पर, जो पैरेंथेसिस है ये मेरे लिए मैंडेटरी हो जाता है, ठीक है, क्योंकि इसके बिना मुझे मिलने वाला है सिंटेक्स एरर। अभी मैं यहाँ पर ग्रीटिंग प्लस नेम करूँगा तो आप लोग देखो कि गुड आफ्टरनून हैरी आ गया, क्योंकि ग्रीटिंग की जगह गुड आफ्टरनून आया और नेम की जगह हैरी आ गया। तो मैं ये पैरेंथेसिस अब नहीं हटा सकता क्योंकि एक से ज़्यादा वेरिएबल पास किया जा रहा है इस एरो फंक्शन को, ठीक है। यहाँ पर मुझे मिलेगा सिंटेक्स एरर। कहा यह जा रहा है कुल मिलाकर कि भाई ब्रैकेट लगा लो, ठीक है, सौ बात की एक बात ये है। चलो जी, ये भी बढ़िया है, ये भी आपको समझ में आया और मुझे भी अच्छा लगा कि आपको समझ में आया। अब एक और केस देखते हैं और उसके बारे में चर्चा करेंगे थोड़ी सी, ठीक है। मान लो मैं यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट बनाता हूँ एक्स नाम से और इसके अंदर मैं देता हूँ नेम हैरी, ठीक है, और role JS developer experience E X P लिख देता हूँ ट्वेंटी ईयर्स, ज़्यादा नहीं हो गया, थोड़ा थर्टी कर देते हैं, कम हो गया twenty, thirty years of experience, ठीक है। और यहाँ पर मैंने लिखा से हेलो हैरी गुड आफ्टरनून, इसको मैं ज़रा कमेंट आउट करूँगा और मैं यहाँ पर लिखूँगा x console dot log x dot name x dot E X P. तो ये मैं करूँगा तो शायद आप में से कई लोग कहोगे यार ये क्या टाइम पास कर रहे हो, हैरी थर्टी आना ही है, ठीक है, तो टाइम पास करने वाली क्या बात है। चलो ये टाइम पास करने वाली बात थी, मैं मानता हूँ, आपकी बात मैंने मानी, लेकिन क्या आपको पता है मैं यहाँ पर एक फंक्शन डाल सकता हूँ। मैं कह सकता हूँ शो एक फंक्शन है जो कि क्या करता है, जो कि सिंपली एक दी नेम इज़, और मैं डॉलर के अंदर लिख सकता हूँ दिस डॉट नेम. आप कहोगे यार ये क्या चल रहा है, दिस क्या है, ठीक है। तो दिस क्या होता है कि this will refer to this object जो कि एक्स है, ठीक है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको इन प्रॉपर्टीज़ को कंसोल डॉट लॉग ना करके मैं एक्स डॉट शो करके इसको कॉल कर सकता हूँ। और मैं यहाँ पर फंक्शन भी लिखूंगा, मैं एरो फंक्शन यूज़ नहीं करूँगा, मैं नॉर्मल जो हमारा JavaScript का फंक्शन होता है वो यूज़ करूँगा, ठीक है। तो जब भी मैं एक नॉर्मल JavaScript का फंक्शन यूज़ करता हूँ और मैं दिस को रेफर करता हूँ तो दिस होता है ये ऑब्जेक्ट जो कि एक्स है हमारे केस में। तो अगर अभी मैं यहाँ पर रीलोड करूँ इस पेज को तो नेम इज़ हैरी लिख कर आ जाएगा, जैसे कि आपने देखा अभी, ठीक है। तो द नेम इज़ हैरी लिख कर आ गया क्योंकि दिस था ये ऑब्जेक्ट और इसलिए नेम इज़ हैरी लिख कर आ गया। अब अगर मान लो मैं यहाँ पर बैक स्लैश एन लिख कर लिखूँ दी रोल इज़, और डॉलर के अंदर मैं मान लो लिख दूँ दिस डॉट रोल, अगर मैं कुछ इस तरह से लिख दूँ तो क्या रोल भी शो हो जाएगा? ऑब्वियसली यार हो जाएगा, जब नेम हो रहा है तो रोल क्यों नहीं होगा, रोल से कोई पर्सनल दुश्मनी थोड़ी ना है। तो रोल भी यहाँ पर डिस्प्ले हो गया जैसे कि आपने अभी देखा, ठीक है। बहुत ही बढ़िया यार, बहुत ही बढ़िया। अब मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ। मान लो कि मैं इसके अंदर एक सेट टाइम आउट लगाता हूँ, ठीक है, ध्यान से देखना। मान लो फॉर सम रीज़न मैंने यहाँ पर क्या किया, मैंने नॉर्मल JavaScript के फ़ंक्शन यूज़ करते हुए मैंने डिसाइड किया कि यार एक सेकंड के बाद डिस्प्ले करेगा तो थोड़ा सा जो है ड्रामा आएगा कोड में, तो मुझे कोड में थोड़ा सा ड्रामा चाहिए कि भाई दो सेकंड के बाद डिस्प्ले हो रहा है, कुछ ऐसा चाहिए। और मैं ये करके खुशी खुशी उम्मीद लगा के बैठ गया इससे कि ये प्रिंट करेगा, name is blank, roll is undefined. भाई ये क्या हो गया, अरे ये क्या हो गया, आपको ये क्या हो गया यार, सब कुछ तो ठीक है, दिस तो ये ऑब्जेक्ट था ना। नहीं, जब आप एक नया फंक्शन बना देते हो फंक्शन के अंदर, तो अब इस फंक्शन के लिए दिस क्या होगा, अगर मैं आपको यहाँ पर कंसोल डॉट लॉग this करके दिखाऊं तो वो एक विंडो ऑब्जेक्ट होगा। आपको दिखाता हूँ मैं यहाँ पर इसको रीलोड करके, रीलोड, और ये देखो वो विंडो ऑब्जेक्ट होगा, ठीक है। तो यानी कि जो ग्लोबल हमारी विंडो होती है वो होगा। तो ये क्या चल रहा है, मतलब ये क्या लॉजिक है, कैसे पता चलेगा क्या होगा कब होगा। तो अगर मैं आपसे कहूँ व्हाट इज़ दिस, एक ऑब्जेक्ट के अंदर अगर आपने एक फंक्शन बनाया फंक्शन कीवर्ड का इस्तेमाल करके, तो दिस वो ऑब्जेक्ट होगा, ठीक है। अलोन दिस ग्लोबल ऑब्जेक्ट होगा, ठीक है। और एक इवेंट के अंदर अगर आप लोग दिस इस्तेमाल कर रहे हो तो दिस एक इवेंट के अंदर रेफर करेगा उस एलिमेंट को जिसने इवेंट को रिसीव किया है, ठीक है। तो ये तीन केसेस आपको पता होने चाहिए, पीछे करके आप दोबारा सुन सकते हो मैंने क्या कहा। बट उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो मैं आप लोग को बात बताना चाहता हूँ वो ये है कि इसको फिक्स कैसे करें। अब आप कहोगे चलो ठीक है यार, दिस होता होगा विंडो ऑब्जेक्ट, मैं क्या करूँ, मुझे ये यहाँ पे प्रिंट कराना है दो सेकंड के बाद, मुझे अभी अपना कोड चलाना है, मैं क्या करूँ। तो मैं कहूँगा यार देखो, हमने कंसोल डॉट लॉग दिस बाहर किया तो हमको विंडो ऑब्जेक्ट मिला, इसी कंसोल डॉट लॉग दिस को मैं बाहर निकाल दूँ अगर, तो ऑब्वियसली मुझे ये ऑब्जेक्ट मिल जाएगा। मानते हो कि नहीं मानते हो? मैं इसको ज़रा रिलोड करता हूँ, कंसोल डॉट लॉग दिस किया तो ये ऑब्जेक्ट मुझे मिल गया। हाँ ठीक है, आपको अगर मिल गया तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पर कहूँगा कि let that is equal to this, मैंने एक दैट में स्टोर कर लिया इस ऑब्जेक्ट को, और फिर उसके बाद मैं दैट को अंदर यूज़ कर सकता हूँ दिस की जगह, ठीक है। और क्या ये चीज़ फिक्स करेगी इसको? ये चीज़ फिक्स करेगी, बट क्यों फिक्स करेगी इज़ द क्वेश्चन, ठीक है। देखो ऐसा किया मैंने, दैट के अंदर दिस ले लिया। दिस क्या था इस पॉइंट पर? दिस था इस पॉइंट पर मेरा ये ऑब्जेक्ट एक्स, ठीक है। यहाँ तक तो मेरा जो दिस था वो ऑब्जेक्ट था ना, इस फंक्शन के अंदर घुसने के बाद प्रॉब्लम्स आई थी कि जो मेरा दिस था वो विंडो ऑब्जेक्ट बन गया था। तो अब दैट के अंदर मैंने सेव कर लिया अपना ऑब्जेक्ट, ये जो दिस था उसको सेव कर लिया। अब मैं फंक्शन के अंदर भी चले जाऊँ तो मुझे ये दैट मिल जाएगा, ठीक है। तो ये ट्रिक होती थी जो कि पहले यूज़ की जाती थी अगर आप एक फंक्शन के अंदर दिस पास करना चाहते हैं तो। बट अब आप क्या कर सकते हैं, एरो फंक्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जब भी हम एरो फंक्शन का इस्तेमाल करते हैं ना, तो ये क्या करता है, ऑटोमेटिकली दिस पहले वाले अपने लेक्सिकल पेरेंट से ले लेता है, ठीक है। उसको लेक्सिकल दिस कहते हैं, ठीक है। तो लेक्सिकल दिस इस्तेमाल करने की वजह से मुझे लिखने की ज़रूरत नहीं है और मुझे दैट लिखने की भी ज़रूरत नहीं है। जो कोड मैंने पहले लिखा हुआ था वो एज इट इज़ काम करेगा। क्यों काम करेगा? क्योंकि यहाँ पर एरो फंक्शन के अंदर दिस विंडो ऑब्जेक्ट नहीं होगा, वो इसके बाहर वाले जो एनवायरनमेंट में दिस है वही होगा, ठीक है। ये अपना दिस नहीं बनाता, ये अपने पेरेंट से जो है ले लेता है दिस, कुछ ऐसा आप रफली समझ लो, ठीक है। तो अब मैं इसको अगर रीलोड करूँगा तो मेरा कोड बिल्कुल सही से काम करेगा। दो सेकंड के बाद मुझे सेम चीज़ यहाँ पर प्रिंट होकर मिल रही है। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि एरो फंक्शन जो होते हैं वो लेक्सिकल दिस का प्रयोग करते हैं, ठीक है। सो आई होप कि आप लोग को ये चीज़ समझ में आ गई है, एरो फंक्शन के साथ आप क्या कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते हैं, ये सब कुछ आपको समझ में आ गया। अब एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर सिर्फ एक हमारे पास वैल्यू है, मैं वापस से अपने से हेलो वाले फंक्शन पे आऊँगा और ये चीज़ रह गई थी in case if it was not obvious. अगर मान लो मेरे पास सिर्फ नेम है और ग्रीटिंग को मैं हार्ड कोड करना चाहता हूँ और मान लो मेरे पास मल्टीपल लाइन्स है कोड में, ठीक है, तो मैं कुछ ऐसे भी कर सकता हूँ कि मैं, मेरे पास अगर मल्टीपल लाइन्स है कोड में तो मैं यहाँ पर ऐसे लिख सकता हूँ हाई मैंने लिखा मान लो, और ग्रीटिंग को मैं हार्ड कोड करता हूँ यहाँ पर। मुझे ज़रूरी नहीं है मैं इस ब्रैकेट को लगाऊँ भी, मुझे ज़रूरत नहीं है इस ब्रैकेट को लगाने की, बस ये बताना चाहता था आपको। मैं इसको ऐसे ही लिख सकता हूँ नेम को, ठीक है। मैंने यहाँ पर जो पैरेंथेसिस थी इसके आर पार वो हटा दी। क्या ये चलेगा? क्यों नहीं चलेगा यार, इसको चलना पड़ेगा। आप देख रहे हो यहाँ पर ग्रीटिंग हैरी और हाई लिख कर आ गया है, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग अपने सिंटैक्स को मिनिमलिस्टिक कर सकते हैं अगर हम एरो फंक्शन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो। सो आई होप कि आपको मज़ा आया, आपको अच्छा लगा, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला इस वीडियो से। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.